Hello friends तीन महीने में स्टोक बढ़ा है और इंडेक्स बढ़ा है ये रेड लाइन है वो ये में 20 डेज की लाइन है ये ब्लू लाइन है वो ये में 50 डेज की लाइन है कितनी सारी अपर सर्किट्स लगी है स्टोक प्राइसेस इस लेवल पर टिक नहीं पाई ये तो सबको पता होता है कि एक दिन ये अपर सर्किट खतम हो जाएगी और लोवर सर्किट की शुरुआद होगी लेकिन अपर सर्किट में एक दिन में इतना प्रोफिट मिलता है जितना बैंक FD में एक साल में इंट्रेस नहीं मिलता इसलिए लोग buying करते रहते हैं यहां से यहां तक जिसने भी लिया वो आज loss में है मुझे लगता है prices और भी नीचे जाएगी रहते हैं THANK YOU